हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आ, कुछ प्रॉब्लम आई है। क्या प्रॉब्लम है कि सर टेस्ट सीरीज देने से डर लगता है। टेस्ट सीरीज देने से डर लगता है। अच्छी बात तो है कि आपने इस प्रॉब्लम को बता दिया। बहुत सारे एस्पिरेंट तो बताते भी नहीं और टेस्ट सीरीज देते भी नहीं है और एग्जाम में वैसे ही चले जाते हैं। ठीक है दोस्तों, एक बात हमेशा ध्यान रखो यार, टेस्ट सीरीज देने से डर लगता है, इस बात पर तो मैं थोड़ी देर के बाद आऊंगा। पहले तो मैं डर वाली बात पे आना चाहता हूं। ह्यूमन साइकोलॉजी के हिसाब से हमें डर क्यों लगता है? क्योंकि डर से हमें दर्द मिलता है। जो भी चीज से हमें पेन की प्रोबेबिलिटी हो कि यहां से भाई दर्द मिल सकता है, तो उसको करने से पहले हमें लगेगा डर। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे कार चलाने से डर लगता है। क्यों? क्योंकि मुझे प्रोबेबिलिटी मेरे दिमाग में क्या बन गई है कि अगर मैं कार चलाऊंगा तो मेरा एक्सीडेंट होगा, एक्सीडेंट होगा तो मुझे लगेगा, लगेगा तो मुझे दर्द होगा, पेन होगा। तो मेरे दिमाग ने क्या बोला कि भाई तुम्हें कार नहीं चलानी। ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये डर जो है वो कहां से, जैसे बेसिक रूट कॉज क्या है इसका? बेसिक रूट कॉज ये कि आपके दिमाग ने सिग्नल दे दिया कि भाई ये काम करने में तुम्हें हो सकता है पेन, तो अब उसको नहीं करना है। टेस्ट सीरीज में भी वही है, वहां पर कोई आपको फिजिकल पेन नहीं होता है। ऐसा नहीं होता कि भाई कम मार्क्स आएंगे तो आपको एक चाटा पड़ेगा, वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ठीक है, आपको वहां पर जो पेन है वो इंटरनल पेन है कि आपने इतनी मेहनत से एक साल, दो साल, डेढ़ साल से मेहनत की है। ऑलरेडी जिन लोगों ने GATE APPEAR किया है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन आया था उन्होंने ऑलरेडी एक बार GATE दे दिया है, ऑलरेडी उन्होंने 47 मार्क्स GATE में अचीव कर लिए 2021 में। अब उनको टेस्ट सीरीज देने से डर लगता है। तो यार चाहे पहली बार दे रहे हो कि आखिरी बार दे रहे हो, कि जो भी बार दे रहे हो आप, यार टेस्ट सीरीज देने से बिल्कुल भी घबराना नहीं है। एक बात हमेशा से समझो कि वो दर्द होगा, ठीक है, मान लो कि यार आपके 30 मार्क्स है तो आपको लगेगा पेन होगा, बट वो पेन अच्छा है, वो पेन अच्छा है क्योंकि आपको अभी ही पता चल गया कि आपकी कमियां कहां है, आपकी खामियां कहां है। यार सिंपल लॉजिक है, आपको जब बीमार होते हो या जब कुछ आपको हो जाता है तो इंजेक्शन लगता है। अब इंजेक्शन लगने में क्या लगता है? डर लगता है, मतलब पेन होता है ना, दर्द होता है। इंजेक्शन हमें जब मारेंगे तो पेन होगा, है ना, बट इसका मतलब तो ये नहीं है कि अबे पेन होगा तो हम इंजेक्शन ही नहीं खाएं। क्यों? क्योंकि इंजेक्शन खाएंगे पेन होगा, भले ही पेन हो बट उससे जल्दी अच्छे हो जाएंगे। तो दोस्तों वैसा ही है यहाँ पर टेस्ट सीरीज में भी वैसा ही है। ये दर्द लो, ये दर्द झेलो, बिफोर एक्चुअल GATE ये टेस्ट सीरीज का दर्द झेलो, ये प्रेशर झेलो, ये कम मार्क्स का जो पेन है उसको झेलो। समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूं? यार पेन की वजह से, दर्द की वजह से हम डर से दूर नहीं भाग सकते, दर्द की वजह से डर से दूर नहीं भाग सकते। मुझे मुझे यहां पर इंजेक्शन लगे थे, कहां पर? आंखों के ऊपर इंजेक्शन लगे थे एक साल पहले, तो वो मैंने खाए क्योंकि मुझे पता था यहां पर प्रॉब्लम थी मुझे, तो यहाँ पर मैंने इंजेक्शन खाए थे आंखों के ऊपर। क्यों? क्योंकि मुझे पता था ये चाहे अभी दर्द हो रहा है, इंजेक्शन खाने के दौरान दर्द हो रहा है, लेकिन ये बाद में अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों बस मेरा यही कहना है, ये जो मैंने एनालॉजी आपके सामने पेश की है कि यार दर्द तो अच्छा होता है, वो आपको थोड़ा टाइम पेन करेगा, लेकिन अगर आप उससे बाहर निकल कर आ गए, वो जो दर्द वाला, वो जो प्रेशर वाला पीरियड झेल कर बाहर निकल कर आ गए, तो दोस्तों उसके बाद जो कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा ना, उसको आप एक्सपीरियंस करोगे तभी समझोगे कि क्या वो चीज है। आपके मान लो कि 30 मार्क्स आए, आपको बहुत दर्द हुआ कि यार आपने 2 साल मेहनत की है, 30 ही मार्क्स आए, बहुत दर्द होगा। लेकिन फिर आप यहां से दो चीजों में, दो डायरेक्शन में जा सकते हैं। एक तो कौन से डायरेक्शन में कि आप डीमोटिवेट होके टेस्ट ही ना दो कि यार मार्क्स तो कम ही आ रहे हैं, अब क्या ही टेस्ट देंगे, अब मार्क्स तो कम ही आ रहे हैं, क्या ही टेस्ट देंगे, 30 तो आया अपने, अब और टेस्ट देंगे और डिमोटिवेट हो जाएंगे। एक तो वो वाले बंदे जो कि डिमोटिवेट होके साइड पे हो जाएंगे, जिनका रैंक भी नहीं आने वाला, ठीक है। और दूसरे वो वाले बंदे जो सोचेंगे कि यार मेरे 30 है मतलब मुझ में कुछ कमी है, मैं जो सीख रहा हूं या सीख रही हूं उसके अंदर कुछ कमी है, तो चलिए उसको आइडेंटिफाई करते हैं, उसको इंप्रूव करते हैं और अगले टेस्ट में 30 से 40 करने की ट्राई करेंगे। तो अगले टेस्ट में हुए 30 से 40, 40 हुए मतलब 60 मार्क्स मैं लेकिंग कर रहा हूं या कर रही हूं, तो अब मैं और इंप्रूवमेंट करूंगा, तो और इंप्रूवमेंट किया 60, 70। और मैं सही बता रहा हूं, अगर आपका सही डायरेक्शन है, टेस्ट सीरीज में 75 से 80 मार्क्स आ सकते हैं। मुझे पता है बहुत सारी टेस्ट सीरीज में अननेसेसरी क्वेश्चंस डाले हुए, बहुत सारी टेस्ट सीरीज में खाली खाली डिफिकल्ट बनाया है उसको, ठीक है, जो क्वेश्चंस नहीं आने वाले वो भी डाले, लेकिन फिर भी वो प्रेशर झेलो, 20 से 25 मार्क्स को साइड पे रखो जो उन्होंने डिफिकल्ट बनाया, जितना आप अचीव कर सकते 70 मार्क्स तो कर सकते हो ना। मैं हमेशा से जब, अ, लिखता था टेस्ट सीरीज तो मैं हमेशा से कोड बना के रखा था कि 60 टू 70 के बीच में, विच इज वेरी गुड. अगर 60 टू 70 के बीच में टेस्ट सीरीज में आए, जो कि डिफिकल्ट टेस्ट सीरीज बनाते हैं ये टेस्ट वाले, ठीक है, कोचिंग वाले, अगर उसके अंदर 60 टू 70 आए, इसका मतलब मैं 70 के तो ऊपर ही जाऊंगा एक्चुअल एग्जाम में, ठीक है। तो वो जो दर्द वाला जो माहौल है आपके दिमाग में, जो डर वाला है कि यार डर लग रहा है क्यों, उसके पीछे साइकोलॉजी दर्द वाली कि आपको पेन होगा इंटरनली कि यार कम मार्क्स है, लेकिन वो कम मार्क्स का फेज झेलो, उसको वो फेज को पास करने के बाद ही जस्ट कॉन्फिडेंस वाला फेज है, तो आप दर्द वाले तक तो पहुंच गए, उसको झेलो। अब उसके बाद क्या होगा, जब वो फेज खत्म हो जाएगा, दर्द वाला पेन वाला, आपको कॉन्फिडेंस होगा कि अब मैं अपनी गलतियां इंप्रूव करके बैठा हूं, अब आने दो टेस्ट, अब मैं करूंगा सारे क्वेश्चन सॉल्व।
ठीक है, वो टाइम लगेगा बट वो दर्द को झेलो। अभी ये देखो कौन सा चल रहा है, दिसंबर चल रहा है, पंद्रह टेस्ट सीरीज दे दो बढ़िया से एकदम फोकस के साथ एनालिसिस करना, जैसा कि मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं टेस्ट एनालिसिस का, टेस्ट कैसे देनी है उसके ऊपर भी वीडियो बना चुका हूं, बेस्ट तरीके से टेस्ट कैसे देनी है उसके ऊपर इतना बढ़िया सा वीडियो बना यार, थोड़ा देखो। आपको हंड्रेड मार्क्स थोड़ी टारगेट करने हैं, आपको कितने मार्क्स टारगेट करने हैं अपने पोटेंशियल के हिसाब से टारगेट करने हैं, और, और अपने कंप्लीट पोटेंशियल को हासिल कैसे करना है वो मैंने ऑलरेडी बना दिया, टेस्ट को कैसे देना है, टेस्ट को कैसे एनालिसिस करना है वो भी बता दिया। तो अब टेस्ट देने से क्यों घबरा रहे हो यार, दो कम मार्क्स आएंगे, वो पेन वाला पीरियड खत्म करो और फिर उसके जस्ट बाद कॉन्फिडेंस वाला पीरियड है। बस ज्यादा टाइम नहीं लेता, सेशन को एंड करते हैं और बेहतरीन करते रहो, डरो मत बिल्कुल भी, झेलो, ठीक है। आप क्या करो, इस सारे दर्द को झेलो और उसके जस्ट बाद कॉन्फिडेंस वाला पीरियड आएगा। सेशन को एंड करते हैं, बाय, टेक केयर।